Good morning everyone. आज है 11 अप्रैल 2020 और 11 अप्रैल से करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टैटिक GK के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज की करंट अफेयर, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी, जीडीपी यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये अनुमान लगाया है 2021 के लिए 4.8% का। तो संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी 4.8% रहने का अनुमान लगाया है। पहले यह अनुमान था, अभी 5.7%, अब इसे घटाकर 4.8% कर दिया है यूनाइटेड नेशन ने। बात करें यूनाइटेड नेशन की, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। हेडक्वार्टर है यूनाइटेड नेशन का न्यूयॉर्क में और इसके वर्तमान में हेड है या महानिदेशक है एंटोनियो गुटेरस। और ये कहाँ के हैं एंटोनियो गुटेरस? तो ये पुर्तगाल के हैं एंटोनियो गुटेरस। उसके अलावा संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है हर साल 24 अक्टूबर को और ये पहली बार कब मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र दिवस? तो ये पहली बार 24 अक्टूबर 1948 को पहली बार संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया था। तो अभी संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर 4.8% रहने का अनुमान लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऑपरेशन शील्ड शुरू किया है? S H I E L D शुरू किया है, तो ये क्या है? दिल्ली गवर्नमेंट ने। तो अभी दिल्ली गवर्नमेंट ने ऑपरेशन शील्ड शुरू किया है। तो कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के प्रसार पर अंकुश लगाने के लिए ये शुरू किया है ऑपरेशन शील्ड दिल्ली गवर्नमेंट ने और ये 21 कोरोना प्रभावित इलाकों में लागू किया जाएगा। और अभी दिल्ली गवर्नमेंट ने घरों से बाहर निकलने वाले लोगों के लिए मास्क लगाना भी अनिवार्य किया है। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने घरों से बाहर निकलने वाले व्यक्तियों के लिए मास्क लगाना अनिवार्य किया है। अब ये जो ऑपरेशन शील्ड है, इसमें जो S H I E L D, इसके अलग अलग वर्डों का मतलब है, इसकी फुल फॉर्म है। तो एस का मतलब है सीलिंग ऑफ एरिया, तो एरिया को सील करना है, सीलिंग ऑफ एरिया। एस का मतलब है, एच का मतलब है होम क्वारंटाइन, होम क्वारंटाइन यानी home isolation, home quarantine. I का मतलब है आइसोलेशन ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट्स। क्या है आई का मतलब? Isolation of infected patient. E का मतलब है इसेंशियल सर्विसेज इंश्योर्ड।
एल का मतलब है लोकल सैनिटाइजेशन, डी का मतलब है डोर टू डोर सर्वे। तो ये अलग अलग है। इसका मतलब तो सील्ड की फुल फॉर्म ध्यान रखना है। एस का मतलब सीलिंग ऑफ एरिया, एच का मतलब होम क्वारंटाइन, आई का मतलब isolation of infected patients, E का मतलब है इसेंशियल सर्विसेज इंश्योर्ड, एल का मतलब लोकल सैनिटाइजेशन और डी का मतलब है डोर टू डोर सर्वे। तो ये दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किया है ऑपरेशन शील्ड और अभी फाइव टी प्लान भी शुरू किया था दिल्ली गवर्नमेंट ने कोरोना वायरस के लिए फाइव टी। तो इसमें पांच बिंदु थे, तो पांचों टी का ध्यान फुल फॉर्म ध्यान रखना है। फाइव टी कौन कौन से थे? Testing, tracing, treatment, team work और tracking. Testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग, तो ये पांच बिंदु थे इसमें फाइव टी प्लान। तो ये भी दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किया था और ऑपरेशन शील्ड भी अब दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किए हैं। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। उसके अलावा दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सार्क ने अपने सदस्य देशों को कोविड नाइन्टीन परियोजना के लिए कितने मिलियन डॉलर का आवंटन किया है? तो ये दिया है पाँच मिलियन डॉलर। तो अभी जो सार्क है, सार्क ने सदस्य देशों को कोविड नाइन्टीन के लिए परियोजनाओं के लिए पाँच मिलियन डॉलर का आवंटन किया है। अब इसके सदस्य देश कौन कौन से हैं सार्क के? तो इसके आठ सदस्य देश हैं सार्क के। आठ सदस्य देशों के नाम ध्यान रखना है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भारत, मालदीव, भूटान, श्रीलंका। तो ये आठ देश है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भारत, मालदीव, भूटान, श्रीलंका। तो इन्हीं देशों को कोविड नाइन्टीन परियोजनाओं के लिए पाँच मिलियन डॉलर का आवंटन किया है सार्क ने। बात करें सार्क की तो इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखना है। फुल फॉर्म है इसकी South Asian Association of Regional Cooperation. स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में, हेडक्वार्टर है नेपाल की कैपिटल काठमांडू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डॉक्टरों और नर्सों का वेतन दुगना करने की घोषणा किस राज्य सरकार ने की है? तो ये की है हरियाणा गवर्नमेंट ने। तो अभी हरियाणा गवर्नमेंट ने जो भी लॉकडाउन के दौरान जो डॉक्टर और नर्सें काम कर रही हैं उनका वेतन दुगना करने की घोषणा की है हरियाणा गवर्नमेंट ने। तो लॉकडाउन के दौरान दुगना करने की घोषणा की है वेतन को, क्योंकि इस समय पर डॉक्टर और नर्स ही अपने कार्यों में लगे हुए हैं। तो ये हरियाणा गवर्नमेंट ने की है। तो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य और कैपिटल है चंडीगढ़। और पंजाब की भी चंडीगढ़ ही है कैपिटल। चंडीगढ़ खुद केंद्र शासित प्रदेश है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाए गए हैं? तो विश्व होम्योपैथी दिवस मनाए गए हैं अभी 10 अप्रैल को। ऑप्शन सी करेक्ट है, 10 अप्रैल को मनाए गए हैं विश्व होम्योपैथी दिवस। तो होम्योपैथी के जनक थे doctor Samuel Hahnemann. Doctor Samuel Hahnemann, इनकी जयंती को चिन्हित करने के लिए 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। इनका जन्मदिन होता है 10 अप्रैल को। तो ये होम्योपैथी के जनक थे डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन। कौन है? डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन। तो इन्हीं की जयंती को चिन्हित करने के लिए हर साल 10 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व होम्योपैथी दिवस। उसके अलावा इसकी थीम ध्यान रखना है, इसकी थीम है linking research with education and clinical practice और एडवांसिंग साइंटिफिक कोलैबोरेशन। क्या है इसकी theme? Linking research with education and clinic clinical practice advancing scientific collaboration. तो ये मनाया गया है 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस और 7 अप्रैल को मनाया गया था विश्व स्वास्थ्य दिवस। 7 अप्रैल को मनाया गया था विश्व स्वास्थ्य दिवस क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। उसके अलावा 6 अप्रैल को मनाया गया था international day of sport for development and peace और 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस। 4 अप्रैल को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस यानी international day of mine awareness. उसके अलावा 2 अप्रैल को मनाया गया था विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस और 1 अप्रैल को उड़ीसा दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जॉन प्राइन का कोरोना वायरस के कारण निधन हुआ है, वे कौन थे? तो एक लोक गायक थे अमेरिका के, अमेरिका के लोक गायक गायक थे जॉन प्राइन। तो इन्हीं का भी निधन हो गया है। तो ये अमेरिका के एक लोक गायक थे और इन्होंने दो बार ग्रैमी अवार्ड भी जीता था जॉन प्राइन। तो ध्यान रखना है ये अमेरिका के लोक गायक थे, दो बार ग्रैमी पुरस्कार मिला था इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान शुरू किया है? तो ये क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी एम एच आर डी यानी ministry of human human resources development. तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान शुरू किया है। बात करें मानव संसाधन विकास मंत्रालय की, तो मानव संसाधन विकास मंत्री हैं वर्तमान में रमेश पोखरियाल निशंक। उसके अलावा मानव विकास मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री हैं संजय धोत्रे। दोनों में अंतर है, ये मानव विकास मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री हैं संजय धोत्रे और मानव संसाधन विकास मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। दोनों याद रखना है। जैसे गृह मंत्री हैं अमित शाह, उसके अलावा गृह राज्य मंत्री हैं नित्यानंद राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोबाइल प्रोविजन स्टोर की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो ये की है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने मोबाइल प्रोविजन स्टोर की शुरुआत की है। लोगों तक फल और सब्जियां पहुंचाने के लिए इसकी शुरुआत की है मोबाइल प्रोविजन स्टोर की। तो ये की है तमिलनाडु ने। तो बात करें तमिलनाडु की, कैपिटल है चेन्नई। सीएम है, चीफ मिनिस्टर है एडापड्डी के पलानीस्वामी और राज्यपाल है बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर ने कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है यूनिसेफ के साथ। तो अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर ने यूनिलीवर ने कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए यूनिसेफ के साथ समझौता किया है। बात करें हिंदुस्तान यूनिलीवर की, तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। संजीव मेहता है इसके सीईओ हिंदुस्तान यूनिलीवर के। अब ये समझौता किया है यूनिसेफ के साथ। यूनिसेफ यूनिसेफ की फुल फॉर्म है United Nation International Children and Education Fund. क्या है इसकी full form? United Nation International Children and Education Fund. इसको शॉर्ट में यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड भी बोल दिया जाता है। तो ये पूरी फुल फॉर्म है इसकी, United Nation International Children and Education Fund. स्थापना हुई थी यूनिसेफ की 1946 में। हेडक्वार्टर है इसका अमेरिका के न्यूयॉर्क में और वर्तमान में महानिदेशक यानी हेड है हेनरिएटा एच फोर है। नेक्स्ट है, हाल ही में the art of her deal the untold story of Melania Trump नामक पुस्तक का लेखक लेखन किसने किया है? तो ये क्या है? ऑप्शन सी करेक्ट है इसका, Mary Jordan. Option C correct है, तो ये मिस्टेक से लगा हुआ है कोबे ब्रायंट पर। ऑप्शन सी करेक्ट है इसका, मैरी जॉर्डन। तो ये अमेरिका की रिपोर्टर है मैरी जॉर्डन। इनको पुलित्जर अवार्ड भी मिला था 1917 में शुरुआत हुई थी पुलित्जर अवार्ड, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है पुलित्जर अवार्ड। तो the art of her deal the untold story of Melania Trump, तो इस पुस्तक का लेखक लेखन किया है मैरी जॉर्डन ने। तो जून 2020 में इसका विमोचन होगा इस पुस्तक का। तो मैरी जॉर्डन ये अमेरिका की रिपोर्टर हैं और इनको पुलित्जर अवार्ड भी मिला था। मैरी जॉर्डन को पुलित्जर अवार्ड पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और 1917 में इस अवार्ड की शुरुआत हुई थी। अब ये मेलानिया ट्रंप कौन है? तो ये अमेरिका के जो वर्तमान में राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, उनकी पत्नी है मेलानिया ट्रंप।
तो the art of her day, the untold story of Melania Trump, तो मैरी जॉर्डन। तो ये पुस्तक का लेखन लेखन किया है मैरी जॉर्डन ने। तो ये मेलानिया ट्रंप पर बेस्ड है ये पुस्तक। तो ये था आज के करंट अफेयर का वीडियो। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें किसी भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप में, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे कि सारे करंट अफेयर के वीडियो आप तक पहुंच सके डेली मॉर्निंग में। तो thanks for watching this video, thanks all friends.